Hello friends, welcome to Exam Topper. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम static gk के इंपॉर्टेंट टॉप थर्टी एमसीक्यू डिटेल में डिस्कस करेंगे। ये static gk की सीरीज़ का पार्ट 45 है। static gk से ज़्यादातर क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं जो कि आपके आने वाले railway ntpc, group d, SSC, CGL, CHSL, MTS bank और आपके आगामी सभी परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट है या आप कोई सा भी गवर्नमेंट एग्जाम देंगे। ये क्वेश्चन और कॉम्पिटिटिव एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं और बार बार रिपीट होते हैं। सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा और सभी क्वेश्चन से रिलेटेड एक्स्ट्रा फैक्ट भी जानेंगे। ये static gk का 45 वीडियो है, तो आइए शुरू करते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, सबसे छोटी मेमोरी साइज कौन सा है? तो दोस्तों वह है किलोबाइट। ठीक है, किलोबाइट जो है दोस्तों सबसे छोटी मेमोरी साइज है। अगर बात करें इससे बड़ी की, किलोबाइट के बाद आता है मेगाबाइट, देन गीगाबाइट, उसके बाद आता है दोस्तों टेराबाइट। याद रखिएगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद की स्थापना कब हुई थी? तो वह की गई थी, कब की गई थी? 1961 में। ठीक है दोस्तों, राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद की जो स्थापना है 1 सितंबर 1961 में हुई थी और यह भारत सरकार द्वारा स्थापित एक संस्थान है जो विद्यालय शिक्षा से जुड़े मामलों पर केंद्रीय सरकार और प्रांतीय सरकारों को सलाह देने के उद्देश्य से स्थापित की गई है। इसके अलावा फुल फॉर्म की अगर बात करें तो दोस्तों फुल फॉर्म है national council of educational research and training, यानी कि N C E R T। याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, चरकुला प्रमुख लोक नृत्य है, तो वह है दोस्तों ब्रजभूमि का। ठीक है, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, किस शास्त्रीय नृत्य में मुखौटे का प्रयोग किया जाता है? तो दोस्तों वह नृत्य कौन सा कहलाता है? कथकली। ठीक है, इसमें यूज होता है मुखौटे का, याद रखिएगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, वृंदावन गार्डन कहाँ स्थित है? तो वृंदावन गार्डन जो है दोस्तों वह स्थित है मैसूर में। ओके, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, एफिल टावर के डिजाइनर कौन थे? तो उनका नाम है सर गुस्ताव एफिल। ठीक है, इन्होंने डिजाइन किया था एफिल टावर, याद रखिएगा। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित संस्थाओं में से कौन सी संस्था ने 2 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस घोषित किया? तो बताइए दोस्तों कब बना था? वह बनाया गया था राष्ट्रीय, संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा। ठीक है दोस्तों, यूएनए ने जो है विश्व अहिंसा दिवस की घोषणा की थी। उनके कार्य और विचारों ने जो है देश को आज़ादी दिलाने में बड़ी भूमिका निभाई थी। इसके अलावा गांधी जी जो है दोस्तों हमेशा सत्य और अहिंसा के रास्ते पर चले और पूरी मानवता को विश्व शांति का पाठ पढ़ाया, जिसको देखते हुए दोस्तों यूएनए यानी कि संयुक्त राष्ट्र महासभा ने जो है 15 जून 2007 को महात्मा गांधी के जन्मदिन यानी कि 2 अक्टूबर को विश्व अहिंसा दिवस घोषित किया। याद रखिएगा। और दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा बताइएगा ज़रूर। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो Exam Topper को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।
हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, राष्ट्रीय ध्वज के धर्म चक्र में कितने आर यानी स्पोक्स हैं? तो दोस्तों वह है ट्वेंटी फोर, ठीक है। भारत के राष्ट्रीय ध्वज में जो है अशोक चक्र को स्थान दिया गया है। इसके अलावा अशोक चक्र में जो है दोस्तों चौबीस तिल्लियाँ होती हैं, जिनमें हर एक तिल्ली का एक विशेष महत्व होता है, ठीक है। विशेष क्या होता है? हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, पाकिस्तान की पूर्व प्रधानमंत्री बेनज़ीर भुट्टो की हत्या कब की गई थी? कहाँ पे हुई थी ये बताना है। तो वह है दोस्तों रावलपिंडी में, जो कि है पाकिस्तान में। बात करें किस तारीख को हुई थी तो दोस्तों 27 दिसंबर 2007 को जो है इनकी हत्या कर दी गई थी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, संयुक्त राष्ट्र की नवीनतम सरकारी भाषा कौन सी है? तो वह है अरबी, याद रखिएगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, इलेवेंथ क्वेश्चन है, महिलाओं के सशक्तिकरण के लिए राष्ट्रीय नीति किस वर्ष में अपनाई गई थी? तो वह अपनाई गई थी 2001 में। बात करें राष्ट्रीय महिला सशक्तिकरण नीति की, जो कि 2001 में अपनाई गई थी। दोस्तों ये जो है जेंडर समानता का सिद्धांत भारतीय संविधान की प्रस्तावना, मौलिक अधिकारों, मौलिक कर्तव्य और नीति निर्देशक सिद्धांतों पर प्रतिपादित है। इसके अलावा संविधान जो है महिलाओं को न केवल समानता का दर्जा प्रदान करता है, अपितु दोस्तों राज्य को जो है महिलाओं के पक्ष में सकारात्मक भेदभाव के उपाय करने की भी शक्ति प्रदान करता है। याद रखिएगा दोस्तों। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, विश्व मौसम विज्ञान संगठन यानी वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो दोस्तों वह है जिनेवा में, ठीक है। विश्व मौसम विज्ञान संगठन जो है दोस्तों एक मौसम विज्ञान संगठन है, जिसे 11 अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को हुई संधि के बाद 23 मार्च 1950 में स्थापित किया गया था। इसका जो मुख्यालय है दोस्तों वह है जिनेवा में, याद रखिएगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, चित्रकार राजा रवि वर्मा का संबंध किस राज्य से है? तो वह रिलेटेड है केरल से। राजा रवि वर्मा जो है दोस्तों भारत के विख्यात चित्रकार थे। उन्होंने भारतीय साहित्य और संस्कृति के पात्रों का चित्रण किया है। इसके अलावा उनके चित्रों की जो सबसे बड़ी विशेषता है दोस्तों वह हिंदू महाकाव्य और धर्म ग्रंथों पर बनाए गए चित्र, ठीक है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन से ग्रेनाइट के दो मुख्य घटक हैं? तो वह है सिलिका और एल्यूमिनियम, याद रखिएगा। और दोस्तों ये वीडियो शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, आप सभी जानते हैं sharing is the best way of learning, तो शेयर ज़रूर करें। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, पद्मा सुब्रमण्यम किस शास्त्रीय नृत्य शैली से संबंधित हैं? तो वह रिलेटेड है दोस्तों भरतनाट्यम से, ओके। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से सबसे प्राचीन वाद्य यंत्र कौन सा है? तो दोस्तों बताइए, वह है वीणा, ठीक है। पौराणिक ग्रंथों में जो है सरस्वती और नारद का प्रिय वाद्य यंत्र वीणा था, ठीक है दोस्तों।
हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, मध्यवर्ती अंतर्भेदी आग्नेय चट्टानों का उदाहरण कौन सा है? तो दोस्तों वह है डाइक, याद रखिएगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, कंप्यूटर के संदर्भ में लेन का क्या तात्पर्य है? फुल फॉर्म बतानी है। तो दोस्तों होती है लोकल एरिया नेटवर्क, ठीक है दोस्तों। A local area network is a computer network that interconnects computers with a limited area such as a resident, school, laboratory, university campus और ऑफिस बिल्डिंग। याद रखिएगा दोस्तों। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, प्रसिद्ध एलिफेंटा गुफाएं कहाँ स्थित हैं? तो दोस्तों वह है मुंबई के समीप, ठीक है। एलिफेंटा गुफाएं या फिर घारापुरी गुफाएं दोस्तों ये जो है भारत के मुंबई के गेटवे ऑफ इंडिया से लगभग कितना 12 किलोमीटर दूर स्थित एक स्थल है जो अपनी कलात्मक गुफाओं के कारण प्रसिद्ध है। और यहाँ दोस्तों कुल जो है सात गुफाएं हैं, याद रखिएगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल के संस्थापक कौन थे? तो दोस्तों वह है सर विलियम्स जॉन्स, ठीक है। एशियाटिक सोसाइटी की जो स्थापना है दोस्तों सर विलियम्स जॉन्स ने 15 जनवरी सत्रह सौ चौरासी को की थी, ठीक है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई थी? तो दोस्तों संयुक्त राष्ट्र संघ की जो स्थापना है कब हुई थी? 24 अक्टूबर 1945 को, ओके। और दोस्तों ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस और क्वेश्चन के लिए Exam Topper को आप अपने दोस्तों के साथ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। हर सोशल साइट्स पेज पे कीजिए ताकि आपके साथ साथ दूसरों की भी हेल्प हो सके, तो दूसरों की भी हेल्प कीजिए दोस्तों। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित शहरों में से किस शहर के निकट पालीताना मंदिर स्थित है? तो दोस्तों वह है भावनगर में, ठीक है। दोस्तों पालीताना जो है भारत के गुजरात राज्य के भावनगर जिले में स्थित नगर है, जो जैन धर्म का विशाल तीर्थ स्थान भी है। इसके अलावा यह भावनगर शहर से जो है दोस्तों 50 किलोमीटर दक्षिण पश्चिम दिशा में स्थित है और कानूनी रूप से दोस्तों ये दुनिया का एकमात्र शाकाहारी शहर है, याद रखिएगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, किस नगर को इलेक्ट्रॉनिक नगर कहा जाता है? तो वह कहलाता है बेंगलुरु, ठीक है। हमारा ट्वेंटी फोर क्वेश्चन है दोस्तों, एलएससी पैलेस कहाँ है? तो दोस्तों एलएससी पैलेस जो है वह स्थित है फ्रांस में, याद रखिएगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, नेहरू ट्रॉफी का खेल, सॉरी नेहरू ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? तो बताइए नेहरू ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? वह है दोस्तों हॉकी से रिलेटेड। दोस्तों नेहरू ट्रॉफी जो है हॉकी खेल से संबंधित है और हॉकी खेल की प्रतियोगिता जो है दो टीमों के बीच होती है। प्रत्येक टीम में ग्यारह ग्यारह खिलाड़ी होते हैं, ठीक है। एक टीम में ग्यारह और दूसरी टीम में भी ग्यारह। एक गोल रक्षक, दो सुरक्षा पंक्ति में, तीन मध्य पंक्ति में और पांच अग्रिम पंक्ति में होते हैं। इस खेल की जो अवधि है दोस्तों 75 मिनट होती है, जिसमें पाँच मिनट का मध्यांतर भी होता है, याद रखिएगा।
हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, ऊँट का पहला क्लोन किस देश ने तैयार किया था? तो दोस्तों बताइए, वह है दुबई ने, ठीक है। दोस्तों 8 अप्रैल को जो है क्लोनिंग तकनीक से एक पहले ऊँट का जन्म हुआ था, जिसका नाम क्या है? इजान्ज, ठीक है। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दक्षिण भारत की पर्वतीय सेरगा उदगमंडलम या फिर ऊटी किस राज्य में स्थित है? बताइए दोस्तों। तो वह है कहाँ पे? तमिलनाडु में स्थित, ठीक है। उटकमंडलम जो है दोस्तों या फिर ऊटी, ये तमिलनाडु राज्य का एक शहर है और कर्नाटक और तमिलनाडु की सीमा पर बसा ये शहर मुख्य रूप से एक पर्वतीय स्थल के रूप में जाना जाता है। कोयम्बटूर जो है दोस्तों यहाँ का निकटतम हवाई अड्डा है, याद रखिएगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, झारखंड का पाइका है एक, क्या है बताइए? तो दोस्तों वह है लोक नृत्य, ठीक है। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, दुष्यंत का प्रेम पत्र लिखती शकुंतला का चित्रण किसने किया है? बताइए, ये पेंटिंग किसके द्वारा बनाई गई है? तो दोस्तों वह है राजा रा, राजा रवि वर्मा। दोस्तों शकुंतला पत्र लेखन जो है राजा रवि वर्मा द्वारा बनाई गई 1876 की पेंटिंग है और इस पेंटिंग में जो है शकुंतला घास पर लेटी हुई दिखती है, जो उसके प्रेमी दुष्यंत को एक पत्र लिखती है। और 1876 की मद्रास ललित कला प्रदर्शनी में जब इसे प्रस्तुत किया गया था तब रवि वर्मा की क्या हुई थी, प्रशंसा हुई थी, उन्हें बहुत अप्रिशिएट किया गया था, ठीक है दोस्तों। हमारा लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन ओडिसी नृत्य शैली की नृत्यांगना नहीं है? यहाँ पे नहीं पूछ रहा है कौन नहीं है, तो दोस्तों वह है यामिनी कृष्णमूर्ति, ठीक है। मुंगरा यामिनी कृष्णमूर्ति, जिनका जन्म दोस्तों 20 दिसंबर कब 1940 को हुआ था, ठीक है, 1940 को। और यामिनी दोस्तों भरतनाट्यम और कुचिपुड़ी नृत्य की एक भारतीय नृत्य नर्तकी हैं। यामिनी जो है दोस्तों कृष्णमूर्ति, इनको 2001 में भारत सरकार ने कला के क्षेत्र में पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था, ठीक है। और ये कहाँ से है दोस्तों? ये है दिल्ली से, याद रखिएगा। तो दोस्तों ये थे static gk के important top thirty MCQ, most important question. I hope ये वीडियो आपको पसंद आया है। ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। पसंद आया तो अपने स्टडी रिलेटेड ग्रुप में शेयर ज़रूर करें और Exam Topper को लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much दोस्तों।